ये रेमिडी का यदि आप सेवन करते हैं एक हफ़ते में आपकी मोटी से मोटी चरबी पुराने से पुराने जिद्धी से जिद्धी मोटापा को ये बहुत आसानी से पिगला देगे इसके साथ ये डियोटिस को कंट्रोल कर देगी यदि आपको कमर में दरद रहती है पीठ म आवाजें आती है ये सभी प्रॉलम को बहुत ही आसानी से ठीक करने का ये डिंक ताकत रखती है और साथ ये आपके मेटाबॉलिज्म को एकदम फास्ट कर देती है मेटाबॉलिज्म यदि आपका सही रहेगा दुरुस्त रहेगा तो आपको कभी भी मोटापा नहीं होगी प्रेंट कई भी भी आपको चर्वी नहीं वड़ेगी आपको कोई भी बिमार्या छूबी नहीं सकेगी क्योंकि आपका पाचन सकती एकदम धुरुस्त रहेगा और जो आपके सरीर को फिट और हमेसा एनरजेटिक बना कर रखेगी कभी आपको थकान नहीं महसूस होने कंप्लीट दिखेगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिले और यह पांच मिनट के वीडियो आपको बहुत बड़ी से बड़ी बिमारियों से बचा सकता है तो आहोप आप सबों के लिए वीडियो काफी फैदे मंद रहेगे तो चास्ट जदे इस वीडियो का अपने जा रही हूं यह आयुर्वेद की बहुत पूरानी किताब चरक संगीता के माध्यम से मैं बताने जा रहे हूं और यह आजमाया हुआ नुसका यह नुसका बहुत ज़्यादा असरदार और फाइदे मन नुसका है इसका सेवन करके आपको 110 परसंट फाइदा होने वाली है त तो इसका सेवन ज़ूर करके एक बड़ देखें आपको बहुत वैदा नजर आएगी तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले अजवाइन लेना है तो यहाँ पे मैंने अजवाइन लिया हुआ है जहां तक अजवाइन के फादे की बात की जाए तो अजवाइन अनि पतके लों के दर्दर क्रहती है तो यह सभी कुछ ठीक होने वाली है घुटनों के दर्द को ठीक करती है कब्ज'' से राहा दिलाती है यहाँ अजवाइन रहात दिलाने का काम करती है यह बहुत ही असरदार चीज होती है तो इसका 700 परसंड बहुत ही फायदेमंद होती है तो यहां पर देखिए यहां मैंने अजवाइन लिया हुआ अब तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए दूसरी चीज जो लेनी है वह है कलाउंजी जिसे ब्लैक क करती है इसके साथ इसके और भी बहुत सारे गुन होते है तो यहां पर कलाउंजी लेना है तो आएग आप हम लोग जानते हैं कि यह सभी सामगरी कितनी-कितनी मात्रा एक महिना में लिया देखला में लिए और आपको कर लिए और यह से लिए यह दोनी चहीश वाजिप में रहे हमाण तो आप चली हम लोग जानते हैं कि इसे खाना कैसे है इसे खाने के लिए देखे फ्रेंट सबसे पहले आपको एक ग्लस पानी लेना है और एक ग्लस पानी में आपको बस यह जो मिक्स करके आपने रखा है ना अचवाइन और मंग्रेला का मिक्सचर उसको बस दो चुटकी दाल के रख दे एक ग्लस पानी में और उसे रात बर भीगो करके छोड़ दे और सुबह में इसका हमें यूज करना है तो इसे पहले मैं रात बर इसी तरफ ड़क करके रख दूंगी और क्यूंकि इसका अरोमा ये दोनों चीज का अरोमा पानी में आ जाएगा अच्छे से तो ये देखिए मैंने रात बर भीगो के रख दिया है और इसे अब मैं सुबह में आपको दिखा रही हूँ तो सुबह में देखिए कलर भी पानी का चेंज हो गया है और अब हमें इसे क्या करना है कि इसे हमें उबालना है और चलिए हम लोग इसे पहले उबाल लेते हैं पानी के साथ तो अब इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम में आप पो इसे अच्छे से गरम करना है तो मैं इसे अच्छे से गरम कर ले रही हूं ताकि यह दोनों चीज का आरोमा पानी में आजाए और हमें वह 100% फैदा दे तो इसे पांस एच्छे मिनट तक लो फ्लेम में बच गई है यानि एक ग्लास पानी एक कप जितना बच गई है और देख रहे हैं इसका पानी के खलर भी चेंज हो चुका है और यह पूरी तरह से इस दोनों चीजों का आरोमा इस पानी में आ चुका है और इस रेमेडी का सेवन आपको सब्ता में सिफ तीन दीन ही करना है और सुबह सुबह खाली पेट आप इसका सेवन करें और हलका गरम होना चाहिए तभी यह फायदा करेगी और सब्ता में सिफ तीन दीन ही इसका सेवन करना है और सिफ डेर महना आपको इसका सेवन करना है यह आपको 100% फायदा करेगी और साथ ही आपको चीनी को कम कर देना ह ज्यादा नमक ज्यादा चीनी को सेवन बिल्कुल नहीं करना है सुबह साम आपको morning walk और evening walk आपको करना है और हलका फुलका exercise आप करते जाए और अकपाल भाती अलोम बिलोम और इसके साथ साथ आपको अंग मर्दना योगा भी करना है यह आपको यूटूब में कहीं भी मिल जाएगी यूटूब में आप सर्च करेंगे तो अंग मर्दना करके आप लिखेंगे तो वो तुरत ही आप करने से आपकी डियाविटेस कंट्रोल हो जाएगी कमर का दरद पीट का दरद जोड़ों और गुटनों का दरद हमेसा के लिए खतम हो जाएगा गुटनों में जो ग्रीज खतम हो गई है वह भी ठीक हो जाएगी तो आप सब आपको मोटा पासी भी छुटकारा मिलेगा तो मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे stay safe and stay healthy